The golden stories में आपका स्वागत है। आइए सुनते हैं अज्ञेय जी का लिखा उपन्यास nadi ke dweep, भाग छः। गौरा से भुवन का परिचय यूं तो चौदह पंद्रह वर्ष का गिना जा सकता है, जब वे पाँच छः वर्ष की थी और दो चोटियां गूंथ कर फ्राक पहने स्कूल जाया करती थी। वह चित्र भुवन को याद है। यह भी याद है कि कभी कभी वह भुवन को रिझाने के लिए बड़ी तीखी किलकारी मारा करती थी। बच्चों को यूं भी किलकारी मारने में आनंद मिलता है। भुवन तीखी आवाज़ सह नहीं सकता, यह जानकर ही वह उसके पास आकर किलकारती थी और भाग जाती थी। भुवन का सारा शरीर झनझना जाता था और वह दौड़कर हंसती हुई गोरा को पकड़कर उठा लेता और डराने के लिए उछाल देता। डरकर गोरा और भी किलकती थी और उसके गले से चिपट जाती थी। उसके रूखे बालों की सौंधी गंध भुवन के नासापुटों में भर जाती। तब वह यह कहकर कि ठहरो, तुम्हारे बाल सुलझा दें, उसकी दोनों चोटियां पकड़कर सिर के ऊपर गांठ बांध देता था और हंसता था। गोरा झल्लाती थी और फिर किलकारने की धमकी देती थी, पर भुवन सुलह कर लेता था और गोरा उसे माफ कर देती थी। चोटियां सिर बांधे उसका नई धूप सा खिला बड़ा मुखड़ा भुवन को इतना सुंदर जान पड़ता कि वह प्राय कहता, तुम्हारा नाम जुगनू है जुगनू, गोरा भी कोई नाम होता है भला। और गोरा कहती, धत, जुगनू तो सीली सड़ी जगह में होते हैं, गोरा तो देवी पार्वती का नाम है, हिमालय की चोटी पर रहती है वह। भुवन कहता, नहीं, गौरा सरस्वती का नाम है, वह उजली होती है और उजले कपड़े पहनती है, तुम तो। फिर सहसा दुष्टा से भरकर, हाँ हिडम्बा ओ हिडम्बा। मगर वह तो बहुत पहले की बात है, उसके बाद कई वर्षों का अंतराल था, इसलिए उसे नहीं भी गिना जा सकता है। अतः कहना चाहिए कि परिचय आरंभ हुआ 1932 में, जब उसने मैट्रिक के लिए जमकर तैयारी करनी शुरू की। भुवन तब नया नया एमएससी कर चुका था। रिसर्च के लिए छात्रवृत्ति मिलेगी या नहीं, यह अनिश्चित था और वह कुछ छोटे मोटे काम की ताक में था, जिससे मन भी लगा रहे और कुछ आय भी हो। आय की दृष्टि से तो गोरा को पढ़ाने का महत्व नहीं था। भुवन ने ही गोरा के पिता का वह प्रस्ताव टाल दिया था, पर मन लगाने के लिए यह अच्छा था। गोरा ने स्वयं उससे पढ़ने की बात उठाई थी और उसका कॉलेज का रिकॉर्ड तो उसकी पात्रता का प्रमाण था ही। भुवन ने उसे पढ़ाना आरंभ कर दिया था और आय के लिए एक आईसीएस अधिकारी के बिगड़े हुए और पढ़ाई के प्रति उदासीन लड़के की ट्यूशन भी स्वीकार कर ली थी, जिससे उसे सवा सौ मासिक मिल जाता था। गोरा पढ़ने में तेज थी। विज्ञान यद्यपि उसके लिए हुए विषयों में गौण ही स्थान रखता था।
मैट्रिक का साइंस होता ही क्या है, पर भुवन को साहित्य आदि में भी यथेष्ट रुचि थी और इसलिए उसकी पढ़ाई गोरा के लिए जितनी उपयोगी थी उसके लिए भी उतनी ही रुचिकर। पहले ही दिन तेरह वर्ष की इस लंबी कृष्ण तनु गंभीर गोरा को देखकर वे थोड़ी देर देखता रहा था। फिर उसने पूछा था, सुना है तुमने स्वयं मुझे मास्टर चुना है, क्यों? गोरा ने आंखें नीचे किए ही सिर हिला दिया था। हाँ। क्यों? मैं तो बड़ी कसकर पढ़ाई करूंगा, उतनी मेहनत करोगी? गोरा ने फिर वैसे ही सिर हिला दिया था। गंभीरता को तोड़ने के लिए भुवन ने पूछा था, और अगर मेरे कान में किलकारी मारी तो? एक अवश्य मुस्कान सहसा उसके चेहरे पर बिखर गई थी। उसका चेहरा ईषत् लाल हो गया था। उस शब्दहीन खिलखिलाहट में भुवन ने सात आठ वर्ष पहले की बालिका को पहचान लिया था। फिर तत्काल ही गौरा ने आंचल से मुंह चापकर हंसी दबा ली थी। थोड़ी देर बाद पहले सी गंभीर मुद्रा बनाकर कहा था, आप हिडम्बा कहेंगे? भुवन ने कुछ पसीज कर कहा था, नहीं, लेकिन समझौता कर लो कि गौरा पार्वती का नहीं सरस्वती का नाम है, तभी विद्या आएगी। तब से वे परिचय बना ही हुआ था। दो वर्ष बाद गोरा ने मैट्रिक कर लिया था। प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होकर कॉलेज में भर्ती हो गई थी। उसके बाद पढ़ाई तो बंद हो गई थी, पर परिचय बढ़ता रहा था, क्योंकि गौरा कॉलेज में भी जब तब उससे न केवल विज्ञान बल्कि साहित्य के विषय में बहुत कुछ पूछती रहती थी। और भुवन जब ये कहकर अपनी अपात्रता जताता कि भाई मेरा विषय तो विज्ञान है, वह भी भौतिक विज्ञान, ये बातें तो तुम्हारे प्रोफेसर ही बताएंगे, तब वह आग्रह करके कहती थी, इसीलिए तो इसीलिए तो आप ठीक बताएंगे। वे लोग किताबों में से बताते हैं, आप रुचि से बताते हैं। आपकी बात ज़्यादा सच होती है और मेरी समझ में जल्दी आ जाती है। भुवन हंसी में कहता, इसका मतलब है कि विज्ञान पढ़ने तुम उनके पास जाओगी? अच्छी बात है, अब से पूछना। खबरदार मुझसे कभी कोई प्रश्न पूछा जो। पर साथ ही मन लगाकर उसकी जिज्ञासाओं का उत्तर भी देता। कभी कभी इसमें स्वयं उसे काफी परिश्रम करना पड़ता, पर वह मानता था कि अध्यापन का श्रेष्ठ संबंध वही होता है जिसमें अध्यापक भी कुछ सीखता है, और इस परिश्रम में कोताही नहीं करता था, बल्कि इस तरह अपने साहित्य ज्ञान के विकास में उसे अतिरिक्त आनंद मिलता था। गोरा ने विधिवत संगीत सीखना भी आरंभ कर दिया था और कॉलेज की नाटक आदि अन्य कार्रवाइयों में हिस्सा लेना भी। इसके लिए भी वह बहुधा भुवन से परामर्श लेती। भुवन इस मामलों में बिल्कुल कोरा होने की दुहाई देता तो वह कहती, और सब भी तो कोरे हैं, आप कुछ ढूंढ दीजिए ना, या सोचकर बताइए ना। और उसके आग्रह की प्रेरणा से भुवन तरह तरह की पुस्तकें पढ़ता, खोज करता, अनुमान भिड़ाता और उनकी पुष्टि के लिए फिर और पढ़ता या कभी दूर दूर के विशेषज्ञों से पत्र व्यवहार करता। इस प्रकार विभिन्न क्षेत्रों के शोध में उनके असमान संबंध में क्रमशः परिवर्तन होता गया था। मास्टर जी से वह क्रमशः भुवन मास्टर जी होकर भुवनदा हो गया था और एक नया समान प्रीतिकर संख्य भाव उनमें आ गया था। जाड़ों में एक दिन गोरा ने आकर सहसा कहा, भुवनदा, आप हमें मालविकाग्नि मित्र का एक रूपांतर कर देंगे? बड़े दिनों में हम नाटक खेलना चाहते हैं और किसी ने सुझाया है। भुवन ने अचकचाकर कहा, क्या? जी, मालविकाग्नि मित्र। शायद संस्कृत के प्रोफेसर साहब की राय थी। तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? मैंने तो पढ़ा भी नहीं, इतना जानता हूं कि कालिदास का नाटक है। मालविका के नृत्य का एक चित्र कहीं देखा है बस। तो क्या हुआ, पढ़ लीजिए ना, कितनी देर लगती है। कहानी तो मैं अभी बता देती हूँ। यह खूब रही। अरे भाई, एडेप्टेशन किसी जानकार का काम है, मैं कैसे कर सकता हूँ? और तुम क्या मालविका का पाठ करोगी? नाचना आता है? गोरा कुछ सकपका गई, फिर बोली, सीखना तो शुरू किया है। अच्छा, तब तो और मुसीबत हुई, कल को मुझसे तत्ता थई और त्राम त्राम के मतलब पूछोगी। नहीं भुवनदा, ये तो कत्थक बोल है, मालविका तो भरतनाट्य करेगी। हाँ तो, पर उसके बोल कैसे होते हैं यह तो मुझे नहीं मालूम ना। मेरे लिए तो त्राम त्राम ही है, यानी त्राही माम। आप पढ़ तो लीजिए ना, मैं साथ लाई हूँ, संस्कृत भी, एक अंग्रेजी अनुवाद भी। बाप रे, तुम्हारी एफिशिएंसी तो वैज्ञानिक की है, काश की बुद्धि भी वैसी होती। हो तुम निरी। देखिए भुवनदा, चिढ़ाइए मत, नहीं तो मैं भी वैसा ही जवाब दूंगी। सहसा वह सक पकाकर चुप हो गई और उसका चेहरा तमतमा गया, क्योंकि साथ के दूसरे कमरे में एक व्यक्ति ने बाहर निकलकर कहा, भुवन, मेरा इंटरप्शन माफ करना, मैं थोड़ी देर बाहर जा रहा हूँ। और फिर गोरा की ओर तनिक कौतुक भरी दृष्टि से देखकर फिर भुवन की ओर मुड़कर पलकें उठाई, मानो कहता हो, यह कौन है, परिचय। भुवन ने कहा, ओह गोरा जी, ये हैं मेरे मित्र और पुराने सहपाठी चंद्रमाधव, विलायत जाने वाले हैं और आज ही यहाँ आए हैं। चंद्र, यह है गोरा जी, कॉलेज में पढ़ती हैं, पहले कुछ दिन मैंने भी पढ़ाया था। तुम्हारी पढ़ाई के लक्षण तो देख ही रहा हूँ, चंद्र ने दबी दुष्टता के साथ कहा। मिस गोरा, आपसे मिलकर बड़ी प्रसन्नता हुई, इसलिए और भी अधिक कि भुवन के परिचितों में कोई ऐसा भी है जिसे साहित्यिक रुचि है। भुवन तो विज्ञान में गर्क हो गया है।
गौरा ने कुछ दूर से कहा, मास्टर साहब, मैंने साहित्य भी पढ़ा है। हम्म, सो तो है, साहित्य ही क्यों, देखता हूँ कि मेरे साथ के बाद से उन्हें नाटक, संगीत, नृत्य बहुत से विषयों में रुचि हो गई है, बल्कि पहुंच भी रखते हैं अब। भुवन ने कहा, रहने दो चंद्र, गौरा जी के सामने उनके मास्टर का मजाक बनाना क्या उचित है? I am sorry, I beg your pardon Gaura ji, मुझे इजाज़त दीजिए, जरा बाहर जाना है। मुझे आशा है आपका नाटक सफल होगा। मैं तो समझता हूँ भुवन उसमें अभिनय भी करे तो। भुवन ने थोड़ा घुड़क कर कहा, फिर? चंद्र चला गया तो गौरा ने पूछा, आपने बताया क्यों नहीं? भुवन ने हंसकर पूछा, क्या? आप बहुत बुरे हैं। मुझे क्या मालूम था कि दूसरे कमरे में वह हैं, नहीं तो मैं कभी ऐसी बात ना करती। आप भी। तो हुआ क्या, ऐसी कौन सी बात थी? नहीं, मेरे मास्टर जी का मजाक बनाने वाला कोई कौन होता है, और मैंने ही उसमें मदद की। भुवन जोर से हंस दिया, बोला, अच्छा मालविका अग्निमित्र छोड़ जाओ, पढ़ डालूंगा, कल फिर सलाह कर लेंगे। दूसरे दिन गौरा ने आकर बड़े अदब से नमस्कार किया, फिर चारों ओर एक नज़र दौड़ाकर कहा, भुवन मास्टर साहब, आपने पुस्तक पढ़ ली, अब बताइए। भुवन ने हंसकर कहा, इतने तकल्लुफ की जरूरत नहीं गौरा, चंद्रमाधव बाहर गया है। हाँ तो भुवनदा, आपकी क्या राय है? भाई मेरी राय तो यही है कि तुम ये नाटक ना खेलो। क्यों नहीं कोई आधुनिक हिंदी नाटक लेती? जैसे प्रसाद का कोई छोटा नाटक, राज्यश्री या ध्रुव स्वामिनी। ये मैंने नहीं पढ़े, भुवन ने हंसकर कहा। तो यह थी एफिशिएंसी की पोल, खुल गई ना? गौरा ने थोड़ा रूठ कर कहा, हम्म, सर्वज्ञ तो सिर्फ वैज्ञानिक होता है, फिर मैं वैसे ही अनपढ़ हूँ, क्या करूँ? आपने कुछ पढ़ाया ही नहीं। ठीक है तो लो, अब प्रायश्चित करता हूँ, तुम कल तक दोनों नाटक पढ़कर आओ, और अगर उनमें भी कुछ हेरफेर करना पड़ा तो आप करेंगे ना? देखा जाएगा। भुवन हंसा। तुम्हारी बात तो ऐसी है मानो नाटक से उसका एडेप्टेशन ही ज़्यादा महत्व का हो। हाँ, मेरे काम में आपका भाग जरूरी है भुवनदा, कहकर गोरा कुछ रुक गई। आपके मित्र तो कहते थे आप अभिनय भी कर सकते हैं, तो? एक वह पागल है और एक तुम। भुवन कुछ और कहने जा रहा था पर रुक गया। पुस्तकें तुम्हें मिल जाएंगी ना? जरूर। बाहर शब्द सुनाई दिया। लो, चंद्रमाधव भी आ गए। नाटकों के बारे में तो इनसे पूछो, ये साहित्य और कला के विद्यार्थी हैं।
हेलो गोरा जी, क्या बात है? आपके अभिनय की क्या बात ठहरी? भुवन तो रात सोए नहीं, आपकी दी हुई पुस्तकें पढ़ते रहे। गौरा जल्दी चली गई, चंद्र ने कहा, यार, अपनी इस विद्यार्थिन की कुछ बात तो बताओ, लड़की तो तेज मालूम होती है, तुम्हारे साथ कैसे उलझ गई? भुवन ने गंभीर होकर कहा, हाँ, मैंने दो वर्ष उसे पढ़ाया था, अच्छी पास हुई, और उसमें जीवन है, जीवन की लालसा है, ऐसी जो उसे कई दिशाओं में अन्वेषण की प्रेरणा देती है। पढ़ने में बहुत अच्छी है, लेकिन सोचता हूँ आगे क्या। तो खेद होता है कि हमारे देश में लड़की के लिए सिवाय मास्टरी के या इधर उधर कुछ कुछ डॉक्टरी के और कोई करियर ही नहीं खुला है। और ये दोनों गोरा के लिए नहीं है। उसका व्यक्तित्व कुछ कोमल भी है, बहुत संपन्न भी। उसकी अभिव्यक्ति इनमें नहीं है। वे कोई रचनात्मक एक्सप्रेशन चाहता है, ना जाने क्या। क्यों? भारतीय नारी का जो सबसे पहला करियर है गृहस्थी, वे तुम ठीक नहीं समझते? उसे उसे ठीक कैसे समझा जा सकता है? और एक प्रकार की रचनात्मक अभिव्यक्ति उसमें भी हो सकती है, मैं मानता हूँ, पर पर गोरा के लिए तुम वह ठीक नहीं समझते? नहीं, यह नहीं, मैं समझता हूँ कि उस दृष्टि से तो वह आदमी बहुत भाग्यवान होगा जिसे गोरा जैसी पत्नी मिलेगी, पर सोच यह भी तो हो सकता है कि उसे पाकर गोरा भी भाग्यवती होगी या नहीं, और वैसा कौन होगा यह सोच नहीं सकता। चंद्र ने चिढ़ाते हुए कहा, यह सोच गोरा पर छोड़ देना क्या उचित ना होगा। ऑफकोर्स ऑफकोर्स, भुवन थोड़ा सा झेप गया। हर मामले में सलाह देते देते कुछ आदत पड़ गई है कि सब सवालों के जवाब पहले से सोच रखूं। वह हंस दिया। तो क्या ये सवाल जल्दी उठने वाला है? अभी तो कोई लक्षण नहीं है, लेकिन क्या मालूम। लड़की जब हुई पराई थाती तब कभी भी सौंपने का सवाल उठ सकता है। सौंप देने का नहीं तो कम से कम बद देने का तो जरूर। हम्म, भुवन ने विषय बदलने को कहा। सुनो आ, सुनो चंद्र, तुम तो नाटक वाटक खेलते रहे हो, तुम क्यों नहीं उसे सलाह देते? राज्यश्री या ध्रुव स्वामिनी का अडेप्टेशन कर दो ना। अरे हिंदी, राम राम राम, हिंदी नाटक मैं नहीं छूने का। यही तो मुश्किल है, कोई छूता नहीं। हर साल जब कॉलेज वॉलेज अंग्रेजी नाटक खेलते हैं, हिंदी में भी अंग्रेजी नाटक अनुवाद करके। सो तो होगा, वे खेले जा सकते हैं, खेलने के लिए लिखे जाते हैं। हिंदी नाटक तो पढ़ना भी टॉर्चर है, एक तो जवान ही ऐसी होती है। लेकिन तुम अगर रूसी के अंग्रेजी अनुवाद के हिंदी अनुवाद की भाषा अपने अनुकूल बनाकर उसे खेल सकते हो, तो क्या सीधे हिंदी की भाषा नहीं ठीक कर सकते? कॉलेज में चंद्र माधव ने चेखॉव के चेरी ऑर्चर्ड के अभिनय में भाग लिया था।
उसी की ओर भुवन का इशारा था। यही तो बात है, रूसी दूर है, उनके लिखे को उलट पुलट लो, कोई कुछ नहीं कहेगा। लेकिन अपने देश के लेखक का एक वाक्य इधर उधर कर लो तो जान को आ जाएंगे सब। हमारे यहाँ कोई नाटक थोड़े ही लिखता है, सब शास्त्र लिखा जाता है, सब लेखक ऋषि होते हैं। आश्रवाक्यम प्रमाणम, और तुम झक मारते रहो। शेक्सपियर भी स्टेज पर जाकर एक्टरों से सीखकर अपने डायलॉग बदलता था, लेकिन यहाँ सब सिखे सिखाए कोख से निकलते हैं। तुम्हारी बात में सार है, मैं मानता हूँ, लेकिन दूसरा पक्ष भी कुछ हो सकता है। एडेप्ट करके अपने देश काल में ले आना हमेशा ठीक नहीं होता, खुद भी दूसरे देश काल में जा सकना चाहिए। अगर आज शाकुंतले ज्यों का त्यों स्वाभाविक नहीं, तो जरूरी नहीं है कि शकुंतला को ड्राइंग रूम हीरोइन बनाया जाए। हम ही क्यों ना आश्रम में जा सकें। ग्रीक नाटक तक तो हम चले जाते हैं, वह दूसरी बात है, लेकिन हमारे देश में ना स्टेज है, ना एक्टर है, ना नाटक है। फिर नाटक लेखक ऐठे किस बात पर रहते हैं? सब कुछ हम ही को सीखना है, उन्हें कुछ नहीं सीखना है। ऐठ का जवाब ऐठ हो भी सकता है, पर उससे स्थिति नहीं बदलती। हिंदी नाटक को लेकर कुछ करके दिखाओ, तभी तो आगे कुछ होगा, नहीं तो आगे भी यही स्थिति रहेगी ना, न स्टेज, ना एक्टर, ना नाटक। हाँ, तो मेरी ओर से रहे, खुदाई खिदमतगारी का शौक तुम्हें है, तुम करो। मैं तो दुनिया को जैसी है वैसी लेकर चलता हूँ। भुवन ने कहा। तो जाने दो। बात समाप्त हो गई। लेकिन शाम को चंद्रमाधव घूमने गया तो दोनों नाटक लेता आया। रात में पढ़ डाले, फिर पेंसिल लेकर बहुत से निशान लगाए, हाशिए में नोट लिखे, क्या अंश छोड़ा जा सकता है, क्या हेरफेर हो सकता है, वाचिक में क्या परिवर्तन अपेक्षित है, इत्यादि। बीच बीच में शब्दों पर वे झल्लाता, फिर रेखांकित करके हाशिए में दूसरे शब्द या पद लिख देता, जिनसे वार्तालाप अधिक सहज और स्वाभाविक बन सके। दूसरे दिन गौरा आई तो चंद्रमाधव मौजूद था। दोनों को नमस्कार करके गौरा ने कहा, मास्टर साहब, मैंने नाटक पढ़ लिए और भी दो एक लड़कियों से सलाह कर ली, हम ध्रुव स्वामिनी खेलेंगे, लेकिन लेकिन यह है कि मुझे मेहनत करनी होगी, यही ना? हाँ। यहाँ पर चंद्र माधव ने कहा, मेरी बात टांग अड़ाना ना समझी जाए तो निवेदन करूं कि मैंने ध्रुव स्वामिनी पर कुछ नोट लिए हैं, अगर वे कुछ काम आ सकें। भुवन ने कुछ विस्मय से भवें ऊंची की, लेकिन तुरंत संभल कर बोला, गुड फेलो, लाओ देखें। चंद्रमाधव उठकर भीतर गया तो गोरा ने घने उलाने से उलाने से भरी आंखें भुवन पर टिका दी और एकटक उसे देखती रही। वह चितवन भुवन तक पहुंची, पर उसने जानबूझकर उसे ना देखकर समस्वर से कहा, लो, तुम्हारा काम आसान हो गया।
मेरा क्या आपका कहिए, आपने क्यों? वाक्य अधूरा रह गया। चंद्र माधव पुस्तक ले आया। भुवन ने पन्ने उलट उलट कर देखे और कहा, ठीक तो है। फिर पुस्तक गौरा को दे दी। गौरा ने अनिच्छुक भाव से उसे ले लिया। इधर उधर देखा, फिर मानो कर्तव्य का ध्यान कर सदे शब्दों में कहा, आपके मित्र ने बहुत परिश्रम किया है, मैं उनकी बड़ी कृतज्ञ हूँ। फिर चंद्रमाधव की ओर मुड़कर कहा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बल्कि मास्टर साहब की ओर से भी, जिनका कष्ट बचाने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ी। कहते कहते उसने कनखियों से भुवन की ओर देखा कि ये चोट ठीक बैठी है कि नहीं। चंद्रमाधव ने सफ़ेद झूठ बोलते हुए कहा, नहीं मिस गौरा, मुझे धन्यवाद देने की कोई बात नहीं है, मास्टर साहब की ओर से भी नहीं, क्योंकि ये नोट तो मेरे पहले के हैं। पिछले साल एक बार हमने अभिनय करने की सोची थी, तब के तब स्टेज की दृष्टि से भी विचार किया था। भुवन ने भवे उठाकर स्थिर दृष्टि से चंद्रमाधव को देखा। एक बहुत दबी मुस्कान उसके होठों की कोर में ही खो गई। फिर उसने गोरा की ओर मुड़कर कहा, लीजिए, मेरा एलीबाई पक्का है ना? मेरे लिए चंद्र ने वह नहीं किया, अपने ही लिए किया है। गोरा ने आंखें सकोच कर उसकी ओर क्षण भर देखा, मानो कहती हो, चाहिए। फिर चंद्र माधव से पूछा, तो आपने पोशाकों की बात भी सोची होगी? जरूर जरूर। अच्छा, हमारी ड्रेस रिहर्सल तक अगर आप यहाँ ठहरे तो एक बार आइएगा। फिर भुवन की ओर मुड़कर, मास्टर साहब, उस दिन आप इन्हें भी साथ लाइएगा, मैं कह दूंगी। यानी यानी यह कि निर्देशन आप करेंगे, आपको रोज आना पड़ेगा। गोरा ने स्थिर दृष्टि से उसे देखा, फिर कहा, हाँ हाँ। भुवन हंस दिया। चंद्र ने कहा, मैं अधिक तो ठहर नहीं रहा, अभी एक आध दिन आ सकता हूँ, फिर पीछे मास्टर साहब निर्देशन करते ही रहेंगे। अच्छा देखिए, तय हो जाए। गौरा चली गई तो चंद्र ने कहा, अब बताओ कॉस्ट्यूम का क्या होगा? भुवन ने कहा, तुम जानो, तुमने तो पहले से सोच रखा है ना, पिछले साल से। मैंने तुम्हारी इज्जत बचा ली है। अब ओह, तो इज्जत के बदले इज्जत चाहिए, लेकिन मैंने तो ऐसा सौदा नहीं किया। मैं नहीं जानता, मैं तुम पर टाल दूंगा। तो एक दिन चंद्रमाधव कॉलेज जाकर गोरा और अन्य अभिनेताओं से मिलाया। इधर उधर की कई बातें उसने की। पोशाक का प्रश्न उठने पर उसने कहा कि उसने अपने नोट सब भुवन को दे दिए हैं, उनसे पूरा निर्देश मिल जाएगा। चंद्रमाधव को स्टेशन छोड़ने भुवन के साथ गौरा भी गई थी, उसकी दो एक और सहपाठिनियां भी। चंद्र ने कहा, गौरा जी, आपके नाटक के लिए कोई फोटो लिए जाए तो एक आध मुझे भी भेजिएगा, मुझे बहुत दिलचस्पी रहेगी। गौरा ने कहा, मास्टर साहब अगर खिंचवा देंगे तो होंगे, तब आप उन्हीं से मंगा भी लीजिएगा।
चंद्र नहीं समझ सका, इसमें केवल भुवन के प्रति सहज सम्मान है या भुवन को ही कोई अस्पष्ट उलाना या कि चंद्र के आत्मीयता प्रकाशन की ही परोक्ष अवहेलना। आपका परिचय मुझसे नहीं, भुवन से है, उन्हीं की मार्फत में, उसने कहा। विलायत से मैं पत्र लिखूं तो उत्तर देंगी ना? फिर गौरा के चेहरे को देखकर उसके कुछ उत्तर देने से पहले ही उसने जोड़ दिया, मेरे मित्र बहुत थोड़े हैं और भुवन मास्टर साहब तो शायद पत्र लिखना ही गवारा ना करें। उनकी ओर से ही आप। गौरा ने कहा, अच्छा, मास्टर साहब को भी मैं कोस दिया करूंगी, और हंस दी। Thank you. लेकिन भुवन को कोचने के अवसर गौरा को अधिक ना मिले। अगले सेशन में भुवन को रिसर्च के लिए एक वृत्ति मिल गई और वह बेंगलोर चला गया। वहाँ दो वर्ष में अपना प्रायोगिक काम पूरा करके उसने फिर नौकरी कर ली। थीसिस वह वहाँ से भी लिखकर भेज सकेगा, इसकी सुविधा उसे थी। छह महीने का काम उसके लिए अपेक्षित था। उसके बाद थीसिस तो अगले वर्ष ही जाएगा, इसलिए काम कर लेना ही अच्छा है। गोरा से पत्र व्यवहार भी उसका बहुत अनियमित था। गोरा के पत्रों में भी उस हटीले उत्साह का स्थान एक गांधीर्य ले रहा था और भुवन तो यूं ही कम लिखता था। उसकी धारणा थी कि अच्छा पत्र व्यवहार कभी नियमित हो ही नहीं सकता। जीवन में जब तभी पत्र लिखे जाएं तभी अच्छे होते हैं। चंद्रमाधव से गोरा का पत्र व्यवहार भी अनियमित चलता रहा। चंद्र उसे जब तब पुस्तकें या चित्र भेज देता। पत्र में ऐसे स्थलों के वर्णन भी जिनमें गोरा को दिलचस्पी हो सके। इंग्लैंड में शेक्सपियर के घर का, ताल प्रदेश का, जहां वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज की काव्य प्रतिभा मुखरित हुई, फ्रांस के ह्यूगो के स्मारक का, नोत्रदाम का, लुव्र संग्रहालय का, जर्मनी में गैटे के घर का, ओबरामर गांव के ईसा के जीवन नाटक का दो एक अपने फोटो भी उसने भेजे थे। पहले अव्यक्त आशा में कि गौरा भी उसे अपना फोटो भेजेगी, फिर इस स्पष्ट प्रार्थना के साथ। गौरा ने अपना कोई फोटो नहीं भेजा था, पर दो तीन पत्रों के आग्रह के बाद ध्रुव स्वामिनी का एक ग्रुप भेज दिया था, जिसमें अभिनेत्र समुदाय के साथ भुवन भी था। पत्रों में वे प्राय भुवन के समाचार ही अधिक देती, अपने विषय में कम लिखती या लिखती तो कॉलेज की एक्टिविटीज़ का वर्णन कर देती। चंद्र के पत्रों में व्यक्तिगत अधिक होता, विदेश में मिले लोगों और विशेषकर स्त्रियों की बातें होती और निरंतर वहाँ की स्वाधीनता और यहाँ के बंधनों की तुलना और उस पर एक आक्रोश का स्वर उसके पत्रों में पाया जाता। गोरा ने एक बार लिखा, स्वाधीनता केवल सामाजिक गुण नहीं है, वह एक दृष्टिकोण है, व्यक्ति के मानस की एक प्रवृत्ति है। हम कहते हैं कि समाज हमें स्वाधीनता नहीं देता, पर समाज दे कैसे? हम ही तो अपने दृष्टिकोण से समाज बनाते हैं।
मैं अपने आप को बद नहीं मानती हूँ और स्वाधीनता के लिए अपने मन को ट्रेन करती हूँ। सफलता की बात नहीं जानती, उतनी शक्ति मेरे भीतर होगी तो क्यों नहीं होंगी सफल। और मैं सोचती हूँ कि सब लोग यत्नपूर्वक अपने को स्वाधीनता के लिए ट्रेन करें तो शायद हमारा समाज भी स्वाधीन हो सके। चंद्र ने उत्तर में उसे बधाई देते हुए लिखा था, आप ऐसा मान सकती हैं और ट्रेनिंग की सुविधा पा सकती हैं क्योंकि आपका जीवन संरक्षित है, उसे छत्र छाया मिली है। उनकी सोचिए जो जीवन के अथाह सागर पर फेंक दिए जाते हैं, एक खाली टीन के डिब्बे की तरह। क्या वह भी स्वाधीन है? अपने को ट्रेन कर सकते हैं? जीवन वैसा ही है और हम सब हम सब बह रहे हैं। खाली डिब्बा ऊब डूब करता है तो समझता है कि मैं स्वाधीन हूँ और सागर पर सवार हूँ, पर कहाँ छोर है? कब वह जा लगेगा या कि राह में डूब जाएगा? क्या वह जानता है? क्या उसके बारे में कुछ कर सकता है? नहीं गौरा जी, हमें जिसको जहाँ जितना थोड़ा सा सुख मिलता है उतना ही हमें आतुर और कृतज्ञ हाथों ले लेना चाहिए। उसी का नाम स्वाधीनता है। बाकी सब संघर्ष है, संघर्ष, अंतहीन आशाहीन संघर्ष। और गोरा ने गोरा ने कहा, शायद शायद हम अलग अलग दुनिया में रहते हैं, अलग अलग मुहावरे बोलते हैं। आपको यूरोप के समकालीन निराशावाद ने पकड़ लिया है, है ना? इस यूरोप के लिए आशा नहीं है, यह तो मरेगा ही, पर क्या एक दूसरा यूरोप नहीं उठेगा? नहीं, ऊब डूब करते डिब्बों का यूरोप नहीं, फिर एक स्वाधीन यूरोप, लेकिन जिसकी स्वाधीनता नई और दृढ़तर पायों में टिकी हो। मैं तो समझती हूँ हम यहाँ हिंदुस्तान में भी न केवल अपनी वरन यूरोप की भी स्वाधीनता का उद्योग कर सकते हैं। हर कोई हर जगह सारे विश्व की स्वाधीनता की लड़ाई लड़ सकता है, क्योंकि अविभाजित और अविभाज्य स्वाधीनता ही स्वाधीनता है। जब तक वह नहीं, तब तक स्वाधीनता होकर भी अधूरी और आरक्षित है। दो एक ऐसे पत्रों के बाद चंद्रमाधव विषय को छोड़ देता था और फिर बिल्कुल व्यक्तिगत बातों पर आ जाता। उसमें से फिर कोई साधारण सूत्र उठाकर गौरा दूर हट जाती थी। जो डूबने उतराने को मानता है वह डूबता उतराता है। जो स्वाधीनता के लिए साधना करता है वह यो यो याम याम तनु भक्तः श्रद्धया चिर्तुमिच्छति तस्य तस्याचलाम श्रद्धां तामेव विद्धाम्यहम्।
भीड़ के साथ सिनेमा घर से बाहर निकला, तब चंद्रमाधव की मानसिक स्थिति में विशेष परिवर्तन नहीं हुआ था। एक खींच अब भी उसके मन में भरी थी, पर खींच जैसे केवल विमुख करती है, वैसा भाव उसमें नहीं था। खींच में एक अंतर्धारा किसी गोपन आशंका की थी, मानो एक चिंता उसे खा रही हो कि कुछ जल्दी करना है, नहीं तो ना जाने क्या एक सोचनीय बात हो जाएगी। न उस शंकनीय बात को, न उस काम को जो करना होगा, वह कोई नाम दे सकता था या देना चाहता था। पर खींच के भीतर से जैसे इस चाबुक की प्रेरणा उसे हाँक रही थी। उसने रिक्शा नहीं लिया, पैदल ही तेज चाल से घर की ओर चल पड़ा। सिनेमा से छूटी हुई भीड़ क्रमशः फैलती और छटती गई। नहरी वाले मोड़ पर बचे कुचे लोग भी मुड़ गए और वे रास्ते पर अकेला रह गया। हवा बहुत तेज चल रही थी। धूल उस इलाके में अधिक नहीं, फिर भी कभी कभी कोई नुकीला कण आकर उसके गाल पर चिन्ह सा चुभ जाता। हवा इतनी तेज ना होती तो शायद इस रास्ते पर नींबू के फूलों का सौरभ पाया जा सकता, पर अब तो कोई गंध नहीं है। उसी के कपड़ों में से सिगरेट के सीले हुए धुएं की महक आ रही है, जो सिनेमा घरों की विशेष then है। दूसरों की धूमिल सांसों की गंध। बहुत से लोग इसी से तंग आकर सिगरेट पीना शुरू कर देते होंगे। दूसरों की गंध से हरदम दम घुटता रहे, इससे अच्छा है कि स्वयं अपना दम घोट लो। अपने जहर नहीं, वह भुवन को निमंत्रित करेगा और इतना ही नहीं, रेखा को लिखेगा कि वह भी भुवन को निमंत्रित करे। दोनों के निमंत्रण से भुवन अवश्य आ जाएगा और फिर रेखा को आना ही होगा। उसी के निमंत्रण पर भुवन आए और फिर वह रह जाए, यह कैसे हो सकता है? भीतर से रेखा इतनी औपचारिक बातों को जितना ही नगण्य मानती है, बाहर से उनके निर्वाह में उतनी ही सतर्क रहती है। घर पहुंचकर उसने सब खिड़कियां बंद की। सहसा स्तब्ध हो गए वातावरण में उसने कपड़े बदले, बालों को उंगलियों से थोड़ा मसलकर, हाथों में थोड़ा कोलोन जल डालकर माथे पर और कनपटी पर मल लिया। फिर कंघी से बाल संवारे और टेबल लैंप जलाकर पत्र लिखने बैठ गया। भुवन को जो पत्र लिखा गया वह छोटा ही था। भुवन के जाने के तत्काल बाद क्यों पत्र लिखा जा रहा है, इसकी सफाई देते हुए उसने लिखा कि यह बात बहुत दिनों से कहना चाह रहा था, पर कुछ झिझक ही रही, क्योंकि भुवन एक तो अपने वैज्ञानिक कार्यों और पढ़ाई में व्यस्त रहता है, दूसरे चंद्र को यह भी डर रहता है कि वह कहीं खामखा भुवन के स्वायत्त स्वतः संपूर्ण जीवन में टांग न अड़ा रहा हो।
उसकी बहुत दिनों से इच्छा है कि भुवन के साथ कहीं पहाड़ की यात्रा करे, पर कभी मौका नहीं बना है। क्या आपकी छुट्टियों में ये संभव हो सकेगा? यदि भुवन चलने को राजी हो तो वह भी एक महीने की छुट्टी ले रखेगा। उसके काम में तो पहले से छुट्टी का प्रबंध कर रखना नितांत आवश्यक है, इसीलिए वह इतना पहले पूछ रहा है और जाने के लिए वह तो कुल्लू की बात सोच रहा है, पर भुवन की जहाँ इच्छा हो वहीं जाया जा सकता है। उसे भरोसा है कि भुवन अच्छी ही जगह चुनेगा, क्योंकि वह तो और भी अधिक शांत एकांत जगह जाता है। फिर पुनश्चः करके उसने जोड़ दिया था। रेखा देवी ने पहाड़ जाने की इच्छा प्रकट की थी और कुल्लू या वैसे ही किसी एकांत स्थल की। पर तुम जानते हो उसके साथ अकेले मेरा जाना कैसा लगेगा। वह तो सर्वथा मुक्त विहंगम है। पर मेरी तुम समझ सकते हो कि कैसी स्थिति होगी। मेरे काम में एक विशेष प्रकार की प्रतिष्ठा की बड़ी आवश्यकता है, क्योंकि जर्नलिस्ट को यूं ही लफंगा समझ लिया जाता है और इसके लिए दामन बचाकर चलने की विशेष आवश्यकता है। अगर तुम भी साथ चलो तो आपत्ति की कोई बात ना होगी। तुम्हारा उत्तर आने पर मैं रेखा देवी को सूचना दे दूंगा। आशा है कि तुम्हें उसके साथ पर आपत्ति ना होगी। रेखा को उसने लिखा, आपको ये बताने को भूल गया कि इस बार भुवन ने स्वयं ही कहीं पहाड़ चलने की बात की थी। मेरा विचार है कि अब गर्मियों में चलने का प्रोग्राम बनाया जाए तो वे सहर्ष चलेगा। यह नहीं कह सकता कि उसका साथ आपको कैसा लगेगा। है तो वह बिल्कुल किताबी दुनिया का जीव, पर यूं दिल का भला है। सामाजिक पॉलिश उसमें नहीं है। पर पहाड़ जंगल में उसके अनगढ़पन को कौन देखेगा। उसका सामीप्य कोई कठिनाई नहीं पैदा कर सकता। आपका विचार हो ना हो तो आप भी उसे एक पत्र लिख दीजिए। मैंने अभी तक तो नहीं कहा कि आप भी चलेंगी, पर आप स्वयं लिखें तो बहुत अच्छा होगा। आप काम के विषय में चिंतित होंगी, मैं उसके लिए दत्तचित हूँ और जल्दी ही कुछ कर सकने की आशा करता हूँ। पर मेरी राय यही है कि आप गर्मियों के बाद कार्य आरंभ करें, वही ठीक सीजन है और उस समय अच्छा काम मिलने की संभावना होती है। गर्मियों में तो ऐसे लोग काम देते हैं जो वेतन देखकर खरीदने और खून चूसने के आदी होते हैं। फिर नए पैरा में उसने उसी रात देखे हुए फिल्म का वर्णन किया था। रेखा के चले जाने के बाद उसका जी नहीं लगा। मन बहलाने वह सिनेमा चला गया था। रेखा नहीं जानती है, पर उसके लखनऊ में बिताए हुए दिन चंद्रमाधव के लिए एक सुनहली धूप के दिन होते हैं। उनकी मधुर गरमाई उसे देर तक देर तक अभिभूत किए रहती है, पर साथ ही एक कसक भी छोड़ जाती है, क्योंकि तुलना में और दिन फीके और एक अजीब कुहासे से निरालोक से जान पड़ते हैं। यहाँ तक पृष्ठ समाप्त करके चंद्र कुछ देर रुक गया था।
इतना भी उसने अटक अटक कर लिखा था। इसके बाद उसने अपने सामने एक नया पन्ना रखा। थोड़ी देर लैंप के छादन की ओर सूनी दृष्टि से ताकता हुआ बैठा रहा। आत के बने हुए उस छादन पर एक काली छायाकृति अकी हुई थी। दोनों हाथ ऊंचे उठाए एक नंगी स्त्री आकृति, हाथों में कमल के आकार के फूल। अनमने भाव से उसने लैंप को घुमा दिया। दूसरी ओर वैसी ही एक आकृति घुटने टेके आगे को झुकी हुई थी। आगे बड़े हुए हाथों में फूल थे। कोहनी और घुटनों के बीच में कुचों को कुछ अतिरिक्त प्रशस्तता मिल जाती थी। उनका नुकीलापन बाकी आकार की प्रवहमान गोलाई को एक नया लचकीलापन दे देता था। सहसा आगे झुककर चंद्रमाधव ने जल्दी जल्दी लिखना शुरू किया। बड़े डाकघर के घड़ियाल ने दो खड़काए, तब वे उसे अभी लिख रहा था। कई पन्ने रंग कर उसने एक और गिरा दिए थे। रुककर उसने उन्हें संवारा और अनुक्रम से रखा। फिर संख्या दी, तीन, चार, पाँच, छः, तेरह, चौदह, पंद्रह। फिर पन्ना उलटकर उसने सोलह लिखने को हाथ बढ़ाया और खींच लिया। सारे कागज एक साथ उठाए और दो एक बार उल्टे पलटे। फिर सब फाड़कर छोटी छोटी चिंदियां बनाकर रद्दी की टोकरी में डाल दी और उठकर टहलने लगा। थोड़ी देर बाद आकर उसने पहले के दो पन्ने उठाए और उन्हें शुरू से अंत तक पढ़ डाला। बैठकर फिर नया पन्ना लिया और दो तीन पंक्तियां जोड़कर पत्र समाप्त कर दिया। दोनों पत्र लिफाफों में डालकर बंद किए। पते लिखकर मेज के एक कोने में रख दिए। ऊपर दाब के लिए ओल पिन रख दिया। फिर वे टहलने लगा। अनंतर रात में उसने फिर पैर सामने खींचकर कलम हाथ में साधा। थोड़ी देर कागज को देखते रहकर वह उठा। मेज पर जितने कागज, किताबें, पुराने पत्र, कलमदान, फूलदान, अखबार के कटिंग वगैरह थे, सब समेट कर उठाए और ले जाकर मेंटल पर रख दिए। दोबारा आकर ताजे लिखे हुए दोनों पत्र भी उठाए और अन्य सब चीज़ों के ऊपर उसी प्रकार दाब देकर रख दिए। सूनी मेज पर रह गया केवल पैड, कलम और टेबल लैंप। उसे भी चंद्र ने घुमाकर ऐसे रखा कि दोनों ओर की कोई आकृति उसे न दिखे, केवल बीच का अंतराल। आंत के मैले पीले रंग में से पार का आलोक मध्यम होकर आता था और उसने छादन में जहां आंत को जोड़ा था वहां एक धुंधली सी, कहीं आलोकित और कहीं घनी, टेढ़ी तिरछी लकीर छलक उठी थी, जैसे पहाड़ी प्रदेश के नक्शों में कोई नाला आका गया हो। एक संतुष्ट दृष्टि पूरे पैड पर डालकर उसने फिर लिखा, प्रिय प्रिय गोरा।
यह पत्र समाप्त करके वे जब उठा, तब भोर का आकारहीन फीकापन क्षितिज पर छा गया था। डाकघर का गजर खड़कता रहा कि नहीं, चंद्रमाधव ने नहीं सुना। मेंटल पर रखे हुए पत्रों में से भुवन वाला पत्र उसने फिर उठाया और सावधानी से खोल दिया। पुनश्चः के नीचे लिखा, दूसरी बार पुनश्चः। गौरा आजकल कहाँ है? उससे तुम्हारा पत्र व्यवहार होता है? उसे पत्र लिखो तो मेरा नमस्कार भी लिखना और लिखना कि उसका कुशल समाचार पाकर मैं अपने को धन्य मानूंगा। शायद मैं भी उसे लिखूं। पत्र फिर बंद करके उसने पूर्ववत रखा, बत्ती बुझा दी और बिछोने पर धम से लेट गया। बाहर क्षितिज कुछ स्पष्ट होने लगा था। एक बार त्योरियां चढ़े चेहरे से चंद्र ने उधर ताका, फिर औंधा होकर तकिए में मुंह छिपा लिया। जरा हिल डुलकर शरीर को ढीला किया, नाक के सामने से तकिए को दबाकर सांस की सुविधा की, फिर बाहाँ मोड़कर चेहरे को उसकी ओट दे दी और अधखुली मुट्ठी सिर पर ऐसे लगने लगी मानो चोट से बचने को ओट की गई हो। दो तीन मिनट बाद ही उसकी सांस नियमित चलने लगी। उस नियम से जो हमारी संकल्पना का नहीं, उससे निरपेक्ष प्रकृति का अनुशासित है, और उसके औंधे शरीर की सब रेखाओं में एक बेबस स्थिरता आ गई। आगे की कहानी सुनिए अगले भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।